हेलो, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। और जनाब का हाल हो, ठीक हो? ये देखो पानी चालू किया खजूर में। हाँ, ये सब पानी अभी पानी चालू किया हूँ। और भी काम है इधर, बहुत ज़्यादा काम रहता है। और सब बताओ। देखो ये सब पानी चल रहा है, अब से बारह बजे तक के लिए फुर्सत। ये सब खजूर का पेड़ है, खजूर के पेड़ में अभी ये सब जरीद वरीद काटेगा, जिसे पत्ता कहते हैं, ढंखा भी बोलते हैं अपने यूपी में, और इधर तो जरीद बोलते हैं। खजूर लगता कैसे है ये देख लो, खजूर का बीज नहीं लगता है। ये जो पंखी छोड़ता है, ये देखो पंखी छोड़ा है, यही खन के निकालना पड़ता है। ये सब है, ये बड़ा वाला है, ये निकलेगा अभी, निकाल के एक एक मीटर पे लगेगा। ऐसे लगाते हैं खजूर, एक एक मीटर पे लगाते हैं। खजूर का पेड़ इसमें है करीब सौ पेड़ के करीब है, छोटा बड़ा सभी मिला के। देखो, और थोड़ा लाइक सब्सक्राइब करो। अभी खजूर का काम चालू होगा, एक जनवरी के बाद से होगा तो वीडियो बनेगा खजूर का, खजूर निकलना चालू होगा। ये देखो बंजा है, अगले साल का सब लगा हुआ पत्ता है, वही फूल काट के मादा खजूर वाले में बांधा जाता है। यही सब है इधर काम। उधर बकरियां भी है, बकरी तो अभी गई है, भगा दिया वो लोग, गई चरने के लिए। मैं इधर आ गया पानी चालू करने के लिए। वो ये इतना छोटा खजूर है, ये भी फरता है, फल लेगा ये भी। ये देखो ये घास है, बकरियों के खाने के लिए आता है खरीद कर, घास है सब। इधर पानी चल रहा है, चालू कर दिया पानी, अभी चलेगा। ये सब फरने वाला है। ये देखो खुट्टा निकल गया है जरीद का, इस पे चढ़ने में भी बहुत प्रॉब्लम होता है। चलो ओके बाय, थोड़ा लाइक सब्सक्राइब करो, वीडियो अच्छा लगे तो। ये देखो ये सब खन के निकाला जाएगा, अभी तो कफिल नहीं निकालेगा क्योंकि पैसा खर्चा होगा इसके लिए। थोड़ा बड़ा होने के बाद ये सब निकाला जाएगा। आएंगे सब बाहर से काम करने वाले, वो खन के निकालेंगे। मेरे को बोलता है, मैं बोला मेरे से नहीं हो पाएगा। यही सब है। चलो ओके गुड बाय, थोड़ा लाइक सब्सक्राइब करते रहो।